माश्कारम आफ्रम आज मेंने बिनाया है मक्य की रोती सर्सोका साग और चैट्मी जाटमी गूड़ और मकं अधकल सर्दियों के लिए यह बहुत अच्छा कॉंभिनेशन है मक्य की रोटी सर्सोका साग वालने के लिए मैंने एक स्टीम वीसल लिया है ज्यादा ने चोट बटर कुछ इसमें दाला है और लेसन काट सबॉत धनिया उसका भाट अचा अशा फूर्वर आता है और रजामिर्च। अधनिया पाउडर भी थोड़ा मैना एट किया है थोड़ी लाल मेच साबुत डाली है और फिर जब थोड़ा सौटे हो गया तब मैंने इसमें जो स्टीम किया हुआ या बॉयल किया हुआ आप कह सकते हैं सरसो था उसको डाल के अब इसको एक तरह से घोटते हुए काफी देर तक हमें सिमर फ्लेम पे पकाना है तो थोड़ा मैंने इसको निशर से कस दबाया है उसके बाद इसको चलाते हुए इच विच में ये आप देख सकते हैं बहुत बहिया सा टेस्टी हमारा सरसो के साथ प्यार हो गया है और इसके जो फ्लेवर आते हैं हरी मिर्च वगरा के ब लेकिन आज मैं केवल मक्य के आटे का बना रही हो इसको ऑल्मोस्त बॉइलिंग वाटर से बूलना है जब बॉइलिंग वाटर डालेंगे तो थोड़ी देर चम्मत से चलाते हुए उसके बाद उससे दो बनाना है इसमें मैंने अजवाइन भी डाली है क्योंकि थोड़ा ठ बना रही है दूसरे लोहे वाली तवेपे तो उसके लिए मैंने उसमें तेल या घी जो भी आप खाते हैं डाल के बनाई है बहुत तेस्टी लगता है और यह जो मिटी वाला है मैंने एक साइट चिपका दिया है जब पग गया है तो उसको मैं दूसरी साइट से गैस से डा जब कोई चीज फ्राइड होती है तो और ही अच्छी लगती है तो यह मैंने एक पराठा मेनाया है इसको भी उलटते पुलटते हुए सिर्म फ्लेम पे बाद में सेकी बहुत अच्छा लगता है और इसको जब सर्व करना हो तो हमेशा बटर के साथ दीजे और यह देखिया अच्छा पराठा रोटी दोनों प्याज वगेरा और लैसुर मिर्चे की चट्नी बनाई है यह बहुत ही टेस्टी चट्नी है मेरी और सर्सुकर साग बटर के साथ वो भी सर्व करिये और बटर और गोड जरूर इसमें आप मक्के की रोटी को गोड से खाई बहुत ही टेस् है इसको आप लोग जरूर रोटी इस तरह से बना कि देखिए और क्योंकि आटा थोड़ा सॉफ्ट बनता है तो आप इसको हाथ से ही बेल के हाथ पे करके तवे पे डालिए और फिर उसे फैला देजे और अगर आपको नहीं समझ आ रहा है बिलकुल भी तो आप इसमें गह सब्सक्राइब करिए आप छोटी चोटी रोटी भी बना सकते हैं जरूरी नहीं है कि आप बड़ी बनाए तो अगर यह वीडियो हमारा पसंद आया हो आपको तो लाइक शेर जरू करिएगा मैकसम शेर करिए सबके साथ और साथ साथ अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए थैंक्यू फू वाचिंग नमश्काराइब